So hello everyone, this is Anjali and welcome back to my YouTube channel storyteller Anu. So आज हम लोग बात करेंगे Hausalo ka safar novel के थर्ड चैप्टर की। तो चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं third chapter, police without bullet, Julio Francis Ribero. किसी मुंबईकर से पूछिए कि बॉम्बे का सुनहरा दौर कौन सा था, तो वह फटाक से जवाब देगा, सत्तर का दशक। लोगों की ज़रूरतें कम थी, गाड़ियां कम थी, चलने के लिए खूब सारी जगह थी। कपड़ा मिलों में तनाव ज़रूर था, लेकिन उनसे लाखों उत्तर भारतीयों को रोजगार मिल रहा था। बेशक इन मिलों के मालिक गुजराती थे, लेकिन कुल मिलाकर मराठियों, गुजरातियों और उत्तर भारतीयों का तालमेल बना हुआ था। करुणानिधि के भाषाई आंदोलन के बावजूद स्थिति बिगड़ी नहीं थी। किसी भी सेना ने सड़कों पर हुड़दंग शुरू नहीं किया था। अपराध था, लेकिन गैंगवार नहीं था। अपराधी सिंडिकेट के रूप में थे और ऐसे ही विलेन फिल्मों में भी नजर आते रहे। अमिताभ बच्चन की एंग्री यंग मैन वाली फिल्में धूम मचा रही थीं, जिनमें हीरो यूपी बिहार के किसी मिल मजदूर का बेटा ही होता था। वैश्वीकरण और उदारीकरण चूँकि सिर्फ सरकारी फाइलों का ही हिस्सा थे, ऐसे में लोगों की ज़रूरतें भारतीय कंपनियां ही पूरी करती थीं और इसीलिए मर्फी का टू इन वन और एच एम टी की घड़ी ही लग्जरी प्रोडक्ट थे। सत्तर का दशक खत्म होते होते बॉम्बे की तस्वीर बदलने लगी थी। हाजी मस्तान ने जयप्रकाश नारायण से प्रभावित होकर आंदोलन में हिस्सा लिया और तस्करी छोड़ दी। करीम लाला और दाऊद इब्राहिम के बीच टकराव की खबरें अखबारों का हिस्सा बनने लगी थी और पुलिस का काफ़ी वक्त इन तस्करों के पीछे खर्च होने लगा था। लेकिन आम जनता को इससे तकलीफ ना थी, शायद इसलिए क्योंकि वह सीधे तौर पर इससे प्रभावित नहीं थी। कपड़ा मिल आंदोलन धीरे धीरे हिंदी बनाम मराठी में तब्दील हो रहा था और मजदूर नेता दत्ता सामंत को साइडलाइन करने के लिए इंदिरा गांधी ने बाल ठाकरे को पर्दे के पीछे से समर्थन देना शुरू कर दिया था। यही वह समय था जब बॉम्बे की फिजाओं में सांप्रदायिकता तैरने लगी थी। भरोसे का नाम रिबेरो। वह अगस्त उन्नीस सौ उन्यासी का एक रविवार था। दो दिन बाद ही आज़ादी का जश्न मनाया जाना था। मलाड के उस मैदान में छुट्टी की चहचहाहट गुजर रही थी। बच्चे क्रिकेट खेल रहे थे। समुद्री लहरों की आवाज़ पर ऊपर उड़ रहे सिंगिंग बर्ड्स लय ताल मिला रहे थे। पंद्रह साल का जिग्नेश लगातार दो छक्के मार चुका था। उसका पूरा ध्यान उन पक्षियों पर था और वह कोशिश कर रहा था कि उसका एक शॉट किसी पक्षी को टच कर जाए।
बॉलिंग कर रहे शाहिद का गुस्सा होना स्वाभाविक था, क्योंकि इस मैदान में कोई उसे इस तरह नहीं पीट पाया था। उसने अपना रनअप लिया। जिग्नेश ने मुस्कुराकर पोजीशन ली और अंदाज़ा लगाया कि इस बार शाहिद शॉर्ट पिच गेंद फेंकेगा। उसने आक्रामक शॉट लगाने के लिए बल्ले को थोड़ा उठा रखा था। शाहिद ने दौड़ते दौड़ते बल्लेबाज की पोजीशन भांप ली और अंतिम क्षण में गेंद को फुलटास कर दिया। जिग्नेश ने आगे बढ़कर बल्ला घुमाया। क्षेत्र रक्षकों ने आसमान की तरफ नज़र घुमाई, लेकिन बॉल किसी को भी नज़र नहीं आई। एक पल को सन्नाटा छा गया। जिग्नेश! शाहिद की तेज आवाज़ ने सबका ध्यान खींचा। जिग्नेश पिच पर औंधे मुंह गिरा हुआ था। उसकी नाक से खून बह रहा था। बॉल उसकी कनपटी पर लगी थी। मैदान में अफरा तफरी मच गई। अस्पताल ले जाते समय रास्ते में ही जिग्नेश की आंखें बंद हो गई। सिर्फ दो घंटे के भीतर ही मैदान के अंदर और बाहर का नज़ारा बदल चुका था। बच्चों का खेल अब बड़ों के बीच खेला जा रहा था, तलवारों के साथ, लाठियों के साथ, गालियों के साथ। जिग्नेश की मौत सांप्रदायिक हत्या में तब्दील हो गई। चौदह अगस्त का तनाव इतना बढ़ा कि प्रदर्शनकारियों ने अहमदाबाद मुंबई राजमार्ग को जाम कर दिया। दोनों तरफ कई किलोमीटर लंबी लाइन लग गई। लोग जिग्नेश की हत्या में शामिल मुसलमानों को गिरफ्तार करने की मांग कर रहे थे। चुनाव का समय था और भारी राजनीतिक दबाव था। ऐसे में मुंबई पुलिस कमिश्नर ने अपने सबसे भरोसेमंद आईपीएस अफसर को याद किया। Julio Fransis Ribero को यह जिम्मेदारी दी गई कि वह हाईवे में से प्रदर्शनकारियों को हटाएं और मुंबई, जो कि तत्कालीन बम्बई है, को हिंसा की आग में जलने से रोके। उन्नीस सौ तिरपन बैच के इस आईपीएस की खासियत थी कि इसने कभी भी फील्ड में गन नहीं चलाई और इस समय यही एकमात्र अफसर था जो भरोसा पैदा कर रहा था, सरकार में भी और समाज में भी। एक घंटे से भी कम समय में रिबेरो प्रदर्शनकारियों के सामने चौराहे पर खड़े थे। उनके पास जाम प्रदर्शन कर रहे लोगों और गड़बड़ी की आशंका वाले इलाकों की पूरी जानकारी थी। उनके वहां पहुंचते ही सब इंस्पेक्टर ने उन छुटभैयों नेताओं के बारे में बता दिया जो लोगों को बरगला रहे थे। लेकिन एक बात की गनीमत थी कि अब तक यह प्रदर्शन आंदोलन में तब्दील नहीं हुआ था और कहीं से संचालित नहीं हो रहा था। रिबेरो ने पुलिस वालों से खुद को फॉलो करने को कहा और ट्रैफिक पुलिस इंचार्ज को थोड़ा दूर खड़े होकर निर्देश दिया। पुलिस वाले झुंड बनाकर इनके पीछे खड़े हो गए। रिबेरो चेहरे पर अनजान भाव लिए भीड़ के सामने पहुंच गया और कड़क आवाज में पूछा, यहाँ हो क्या रहा है?
क्या साहब, जानते नहीं क्या? मर्डर हुआ है, मर्डर। मर्डर किसने किया? फिर भीड़ ने उन्हें बताना शुरू किया कि कैसे जिग्नेश की हत्या हुई। जितनी देर तक लोग घटना को बयान कर रहे थे, उतनी देर में रिबेरो ने सबसे आगे खड़े व्यक्ति का हाथ समर्थन भाव से पकड़ लिया। फिर लोगों की तरफ देखकर दो भद्दी गालियां हत्यारे समाज को और एक गाली पाकिस्तान को दी और जोर से कहा, चलिए मुझे दिखाइए मर्डर कहाँ हुआ है। ये कहने के साथ वे भीड़ की प्रतिक्रिया का इंतज़ार किए बिना उस व्यक्ति का हाथ पकड़े पकड़े मैदान की तरफ बढ़ गए। पुलिस वालों ने उनके निर्देश का पालन किया और उनके पीछे चलने लगे। रिबेरो ने पीछे पलट कर नहीं देखा, लेकिन पीछे से आते शोर ने बता दिया कि भीड़ उनके पीछे ही चल रही थी। चौराहा खाली हो चुका था। तुरंत ही ट्रैफिक पुलिस ने मोर्चा संभाला और जाम खुल गया। उसके बाद पुलिस ने प्रदर्शनकारियों को दोबारा जमा नहीं होने दिया। राजनीतिक दबाव था। रिबेरो पुलिस कार्यवाही करते रहे, लेकिन साहित्य पर आँच नहीं आने दी। कुल मिलाकर मुंबई पुलिस ने भरोसे का नाम था जूलियो फ्रांसिस रिबेरो। प्रधानमंत्री राजीव गांधी से लेकर एसआईटी प्रमुख हेमंत करकरे तक हर कोई उनसे मिलकर अपनी समस्या बताना चाहता था। पंजाब का चैप्टर। 1986 के शुरुआती दिनों की बात है। रिबेरो की सरकारी एम्बेसडर कार दिल्ली के सात रेस कोर्स की ओर जा रही थी। रिबेरो समझ नहीं पा रहे थे कि पीएम ने उन्हें इतनी सुबह क्यों बुलाया है। उन्हें लग रहा था शायद कोई शिकायत की गई है, क्योंकि अपनी गुजरात पोस्टिंग को लेकर फिर नाराजगी जाहिर कर चुके थे और प्रधानमंत्री राजीव गांधी को यह पता था कि रिबेरो खुश नहीं है। वैसे राजीव गांधी खास लोगों से सुबह नाश्ते पर ही मिलना पसंद करते थे। रिबेरो उन दिनों मुंबई पुलिस कमिश्नर की अपनी पारी समाप्त करके और गुजरात दंगों को काबू करने के बाद दिल्ली में ही पोस्टेड थे। जब वे प्रधानमंत्री आवास पहुंचे तो वहां राजीव गांधी के अलावा अरुण नेहरू और कांग्रेस के कद्दावर नेता व मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री अर्जुन सिंह भी मौजूद थे। अरुण नेहरू उस समय देश के आंतरिक सुरक्षा मंत्री थे। रिबेरो बैठ गए। हमेशा मजाक करने वाले अरुण नेहरू और प्रधानमंत्री शांत थे। अर्जुन सिंह तो ज़्यादातर गंभीर ही रहते थे। राजीव ने रिबेरो की ओर प्लेट बढ़ाई। रिबेरो ने बिना कुछ बोले उनमें से एक जलेबी उठा ली। उन्हें पता था कि प्रधानमंत्री को जलेबी खाना और खिलाना पसंद है। यह इस बात का भी संकेत था कि बात नाराजगी की नहीं है। बात अरुण नेहरू ने शुरू की। रिबेरो मना मत करना। रिबेरो शांत बने रहे और अगली लाइन का इंतजार करने लगे। प्रधानमंत्री ने दोहराया, मना मत कीजिएगा। पंजाब में हालात बेहद ख़राब हैं और हम चाहते हैं कि आप पंजाब जाएं।
रिबेरो कुछ सोचने के लिए रुकना चाहते थे, लेकिन उनके मुंह से निकला, देश के प्राइम मिनिस्टर को कैसे मना किया जा सकता है। अनजाने में ही रिबेरो अपने कैरियर के सबसे चुनौतीपूर्ण सफ़र पर निकल पड़े थे। पंजाब में उन्होंने जो किया वो समाज और मानवता को ध्यान में रखकर एक सैनिक द्वारा उठाए गए बेहतरीन कदम थे, लेकिन के पी एस गिल के औरा में उनके निर्णय तत्कालीन सुरक्षा व्यवस्था को पसंद नहीं आए। रिबेरो का साफ मानना था, सामने दो सिख दौड़ रहे थे, उनकी पगड़ी और उनके कपड़े एक जैसे हैं, भाषा भी एक है और खान पान भी। इन दोनों में सिर्फ एक फ़र्क है, उनमें से एक खालिस्तान समर्थक है और अब जब तक ये तय ना हो जाए कि कौन आतंकी है, गोली नहीं चलाई जा सकती। जबकि गिल का मानना था कि जब तक गोली नहीं चलेगी और दहशत नहीं बैठेगी, आतंकी काबू में नहीं आएंगे। इस व्यवस्था नियंत्रण में यदि कुछ आम लोगों का बलिदान हो जाता है तो भी कोई हर्ज नहीं। बाद में हुआ भी यही। पंजाब में कानून व्यवस्था का शासन तो कमोबेश कायम हुआ, लेकिन कई परिवार आज भी उसकी कीमत चुका रहे हैं। रिबेरो के कदम दूरगामी असर वाले थे। वे इस समस्या को जड़ से खत्म करना चाहते थे और जानते थे कि बिना सामाजिक समर्थन के यह कार्य नहीं हो सकता। उनके समझाने पर लोगों ने आतंकवादियों को अपने गांव घरों में आश्रय देना कम कर दिया। रिबेरो विचारधारा को विचारधारा से ही मारना चाहते थे। काम करने के तरीके में फ़र्क ने गिल और रिबेरो के मतभेदों को पटल पर ला दिया और सरकार के लिए दोनों को एक साथ रखना मुश्किल हो गया। हालांकि दोनों के बीच संबंध व्यक्तिगत तौर पर अच्छे थे और वे अक्सर साथ बैठकर खाना भी खाया करते थे, लेकिन गोली मारने की नीति ने गिल को हीरो बना दिया। रिबेरो सत्ता को यह समझाने में विफल रहे कि समाधान बंदूक की नली से नहीं, बातचीत की गली से निकलता है। सरकार ने एक बीच का रास्ता निकालते हुए उन्हें रोमानिया भेजने का प्रस्ताव दिया। पंजाब के खून खराबे से नाखुश रिबेरो राजदूत बनकर रोमानिया चले भी गए, लेकिन पंजाब वहां भी उनके पीछे पीछे चला आया। वह 20 अगस्त उन्नीस सौ इक्यानवे का दिन था। रोमानिया की राजधानी बुखारेस्ट में अपने घर में रिबेरो को सूचना मिली कि उन पर हमले की आशंका है। इस तरह की खबर रिबेरो हफ्तों में एक बार सुनते ही थे और इसे रोमानिया सरकार के अधिकारी के साथ साझा कर अपनी दिनचर्या में लग जाते थे। उस दिन जब वे शाम को टहलने के लिए निकले तो शाम कुछ अलग थी। आज पति पत्नी दोनों ने उसी पुराने रोड पर टहलना शुरू किया जिसे काफ़ी समय से वे अपनी सुरक्षा कारणों से टाल रहे थे। तभी एक जोर का धमाका हुआ और कार की कांच टूटने की आवाज़ आई। इसके तुरंत बाद दो सिख लड़के नजर आए जो ए के फोर्टी सेवन लिए हुए थे और अंधाधुंध फायरिंग कर रहे थे। रिबेरो समझ गए कि ये उनको ही निशाना बनाने आए थे। वे भागे, लेकिन एक गोली सीधी उनके कमर के नीचे जा लगी। रिबेरो घायल हो गए लेकिन रुके नहीं। तब तक सुरक्षा कर्मियों ने मोर्चा संभाल लिया और आतंकवादियों को भागना पड़ा।
रोमानिया में भारत का राजदूत खालिस्तानियों की नफरत का शिकार बना, उन आतंकियों की नफरत का जिनके बारे में उसने हमेशा सकारात्मक सोचा। उस रात ऑपरेशन थिएटर में लेटे लेटे रिबेरो को उस ऑपरेशन की याद लगातार आ रही थी जिसने उन्हें यहाँ तक ला दिया। अप्रैल 1988 की बात है। पंजाब के राज्यपाल सुरिंदर नाथ के घर एक मीटिंग हुई। इस बैठक में रिबेरो और गिल भी शामिल थे। माना जाता है कि प्रधानमंत्री राजीव गांधी भी इस बैठक का हिस्सा थे, लेकिन आधिकारिक रूप से इसकी पुष्टि नहीं होती। खालिस्तानी आतंकवादियों ने हरमंदिर साहिब गुरुद्वारे पर कब्जा कर लिया था। आतंकी गुरुद्वारे की मीनारे पर डट गए थे। हरमंदिर साहब को आतंकियों के कब्जे से मुक्त कराने की रणनीति पर विचार हो रहा था। रिबेरो ने जोर दिया कि सेना को इस ऑपरेशन से दूर रखा जाए। वे जानते थे कि गोल्डन टेम्पल पर हमला के बाद सेना को लेकर लोगों में रोष है। उनके कहने पर इस ऑपरेशन का जिम्मा पुलिस ने उठाया। सेना आधिकारिक रूप से इस ऑपरेशन से बाहर थी, लेकिन कहा जाता है कि रिबेरो ने सेना से कुछ शानदार निशानेबाजों को इस ऑपरेशन में शामिल किया था। घोषित रूप से इस ऑपरेशन की कमांड केपीएस गिल को सौंपी गई, लेकिन आतंकी जानते थे कि इन सबके पीछे कौन है। खालिस्तान कमांडो फोर्स के सेनापति मलकियत सिंह ने धमकी दी, रिबेरो से कह दो ट्रंक मंगा ले, हजारों लाशें उठानी पड़ेंगी। रिबेरो ने अफवाह फैलने से रोकने के लिए मीडिया को इसके कवरेज की अनुमति दी। यह उस दौर में दुनिया का संभवतः पहला ऑपरेशन था जिसमें मीडिया को शामिल किया गया। उन्होंने पिछले ऑपरेशन के उलट इसे बिल्कुल भी गुप्त नहीं रखा और इसे सामान्य कार्यवाही की तरह पेश किया, लेकिन पर्दे के पीछे इसकी पूरी तैयारी की गई। दिल्ली के पास मानेसर में एनएसजी के ऑफिस में कमांडोज ने गुरुद्वारे के नक्शे को पूरी तरह रट लिया और सटीक योजना तैयार की। 9 मई 1988 को अलसुबह के कई विमानों में बैठे तकरीबन 1000 कमांडोज ने दिल्ली से अमृतसर के लिए उड़ानें भरी। ये कमांडोज पहले से तय जगहों पर पैराशूट से उतरे। सबसे पहली टुकड़ी ने 300 फीट ऊंची पानी की टंकी पर डेरा जमाया और एक झटके में खुद को आतंकियों से बेहतर पोजीशन में स्थापित कर लिया। कुछ देर शांति बनी रही, फिर खुद को पंथक कमेटी का प्रवक्ता कहने वाला जागीर सिंह पानी लेने के लिए कमरे से बाहर आया। तभी एक निशानेबाज ने उसका भेजा उड़ा दिया। इसके साथ ही शुरू हो गया ऑपरेशन ब्लैक थंडर द्वितीय। अगले तीन दिनों में 20 से ज़्यादा आतंकी मारे गए। गुरुद्वारे के परिसर में ज़रा भी हरकत होती तो सुरक्षा बल गोली चला देते। इस तरह परिसर में घुसे बिना रिबेरो आतंकियों का आत्मविश्वास तोड़ने में सफल रहे।
चौतरफा दबाव का नतीजा यह निकला कि कुछ आतंकी सरेंडर करने को तैयार हो गए और सरेंडर कर भी दिया, लेकिन कुख्यात आतंकी सुरजीत सिंह पेंटा ने साइनाइड खा लिया था। हालांकि हरमिंदर साहब की इमारत अब भी आतंकियों के कब्जे में थी। तब रिबेरो के कहने पर गिल ने दूसरे धार्मिक नेताओं से आतंकियों पर दबाव बनवाना शुरू किया और इसके बाद प्रसिद्ध संत बाबा उत्तम सिंह को लाया गया। बाबा उत्तम सिंह ने आतंकियों से पवित्र जगह छोड़ देने की अपील की। पुलिस ने 18 मई की समय सीमा तय की और परिसर के अंदर घुसने की तैयारी शुरू कर दी। रिबेरो लगातार इसके विरोध में थे, लेकिन गिल जल्द से जल्द परिसर खाली करा लेना चाहते थे। जैसे जैसे डेडलाइन नज़दीक आ रही थी, तनाव बढ़ता जा रहा था। लेकिन जैसा कि रिबेरो को उम्मीद थी, 18 मई के पहले ही बचे हुए 46 आतंकी हाथ उठाए परिसर से बाहर आ गए। घायल आतंकियों की मरहम पट्टी की गई और रिबेरो ने डॉक्टरों द्वारा मरहम पट्टी कराते उसी मलकियत सिंह की तस्वीर सार्वजनिक कर दी, जिसने रिबेरो को हजारों लाशों के लिए ट्रक मंगवाने की चुनौती दी थी। यह तस्वीर लोगों के बीच मजाक का विषय बन गई और जैसा कि रिबेरो का अंदाज था, खूंखार आतंकी की मरहम पट्टी कराती तस्वीर ने लोगों के भीतर उनका डर खत्म कर दिया। ऑपरेशन ब्लैक थंडर को भारत की कुछ सफलतम ऑपरेशनों में से एक माना जाता है। बेशक इसका सेहरा के पी एस गिल के सर बांधा गया, लेकिन रोमानिया में रिबेरो पर किया गया यह हमला यह बताता है कि निशाना किसने लगाया, किसे लगा और कितना गहरा लगा। रोमानिया का हमला रिबेरो पर सिख आतंकियों द्वारा किया गया दूसरा हमला था। इससे पहले भी पंजाब में उनकी कार पर हमला किया गया था, जिसमें उनका सुरक्षा गार्ड मारा गया था और उनकी पत्नी को चोट आई थी। तमाम मतभेदों के बाद भी रिबेरो ने हमेशा गिल की कर्तव्यपरायणता की प्रशंसा की। उन्होंने ब्लैक थंडर के विषय में भी लिखा कि गिल पाँच दिनों तक बिना सोए काम करते रहे और स्थिति को नियंत्रण से बाहर नहीं होने दिया। इतने दबाव के बावजूद रिबेरो ने अपने सिद्धांतों से समझौता नहीं किया। बाद में जब पंजाब में राष्ट्रपति शासन लगा तो उन्हें सलाहकार बनाया गया। केंद्र सरकार का उन पर भरोसा था, क्योंकि वे पंजाबी न होते हुए भी पंजाब में भरोसे का नाम बनकर उभरे थे और इसीलिए आतंकियों की आंख में खटकते थे। सरकार के लिए रिबेरो कितने ज़रूरी थे, इसका पता एक घटना से चलता है। रिबेरो भारत सरकार में विशेष सचिव के पद पर काम कर रहे थे। उन्हें पंजाब के डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस के पद पर काम करने को कहा गया। यह पद विशेष सचिव के नीचे माना जाता था। रिबेरो से कहा गया था कि उनका स्टेटस और वेतन पहले की तरह ही होगा, बस वे इस पद पर काम करें। रिबेरो ने कहा कि वे पहले से ही पंजाब के आतंकवाद पर काम कर रहे हैं, लेकिन डीजीपी बनने से उन्होंने इनकार कर दिया। भारत सरकार चाहती थी कि रिबेरो डीजीपी बने ताकि उनका पूरा ध्यान पंजाब पर लगा सके।
रिबेरो के मना करने के बाद भारत सरकार ने एक नोटिफिकेशन निकाला जिसमें डीजीपी के पद को बढ़ाकर विशेष सचिव के समकक्ष रखने का निर्णय लिया गया और फिर रिबेरो डीजीपी बने। विशेष सचिव का पद जिस पर रिबेरो काम कर रहे थे वह भी भारत सरकार ने विशेष तौर पर उनके लिए गढ़ा था। गुजरात में दंगों पर बिना पुलिसिया हिंसा के काबू पाने की एवज में उन्हें यह इनाम दिया गया था। इन तमाम सफलताओं के बावजूद रिबेरो आपसी बातचीत में खुद को असफल मानते हैं, लेकिन उन कारणों से नहीं जो उनके विरोधी गिनाते रहे हैं। उन्हें आज भी सुखिया सिकंदर का चेहरा याद है। सुखिया पंजाब पुलिस में सिपाही था। रिबेरो पंजाब को समझने की कोशिश कर रहे थे और तेज़ी से सीख रहे थे। इसी दौर में सुखिया सिकंदर ने खालिस्तान के समर्थन का झंडा उठा लिया और आतंकी बन गया। रिबेरो ने उसे रोकने की काफ़ी कोशिश की। वे जानते थे कि सिकंदर के जाने का सीधा असर पुलिस के मनोबल पर पड़ेगा, लेकिन सिकंदर चला गया और बाद में पुलिस की गोली से ही मारा गया। बम्बई का चैप्टर। रिबेरो की कहानी में पंजाब का सर्वाधिक अहम रोल है, लेकिन हाजी मस्तान, करीम लाला और दत्ता सामंत के जिक्र के बिना उनकी कहानी अधूरी है। इनमें से हर किरदार पर कई कई फिल्में बन चुकी हैं। अपने पंजाब और गुजरात पोस्टिंग से पहले करियर का ज़्यादातर वक्त रिबेरो ने मुंबई और उसके आसपास बिताया। उन्नीस सौ बयासी की बात है, करीम लाला और हाजी मस्तान की गैंग का आमना सामना सड़कों पर होने लगा था। दाऊद इब्राहिम और उसका भाई कास्कर हाजी मस्तान के लिए काम करते थे। दाऊद ने स्मगलिंग के धंधे में ड्रग्स को शामिल, जिसका उसके बॉस हाजी मस्तान ने विरोध किया, लेकिन मस्तान की पकड़ अब गैंग पर कम हो गई थी और दाऊद खुलेआम करीम लाला के गैंग को खत्म करने पर आमादा था। यह वही दौर था जब रिबेरो ने मुंबई पुलिस कमिश्नर के रूप में अपनी पारी शुरू की। रिबेरो इन गैंग से ही जूझ रहे थे कि एक नए लड़के ने आतंक मचा दिया था। उसका नाम था मनिया सुर्वे। एक पुलिस वाले की ज्यादती की वजह से ही मनिया गैंगस्टर बन गया था। रिबेरो को सब कुछ नियंत्रण में करना था। ऐसे समय में उन्होंने प्लान किया था मुंबई का पहला इनकाउंटर। खुद कभी गन लेकर ना चलने वाले रिबेरो ने वाटला कॉलेज में पूरी प्लानिंग के साथ मनिया को घेरा। मनिया यहाँ अपनी गर्लफ्रेंड से मिलने आया था। रिबेरो ने ही उसकी गर्लफ्रेंड को भरोसे में लिया कि वह मनिया को पकड़वा दे। इस कॉलेज में घेर कर मनिया को गोली मार दी गई। गोली मारने वाले सभी अफसर रिबेरो के खास थे। कहा जाता है कि इसके बाद मुंबई पुलिस मनिया को अस्पताल ले जाने के बहाने सड़कों पर तब तक घुमाती रही जब तक वह मर नहीं गया।
रिबेरो के इस कदम ने गैंगस्टरों के मन में डर बैठा दिया और दाऊद जैसे नए उभरते बदमाशों की समझ में आ गया कि पुलिस अब दोस्त नहीं रही। इस एनकाउंटर को काफ़ी सराहा गया तथा ऐसे और भी इनकाउंटर्स की ज़रूरत बताई गई, लेकिन रिबेरो ने इससे इनकार कर दिया। हालांकि उन्होंने गैंगस्टर पर पूरा दबाव बनाए रखा। इस दबाव का असर यह हुआ कि हाजी मस्तान लोकतांत्रिक तरीके से जयप्रकाश नारायण के आंदोलन से जुड़ गया और उसने स्मगलिंग छोड़ दी। पठान गैंग खत्म हो चुका था, लेकिन दाऊद का गैंग कायम था। रिबेरो के समय दाऊद को एक ऐसे लूट केस में छः साल की सज़ा हुई। उसका नाम उभर भी नहीं पाया था कि मुंबई की सड़कों पर दत्ता सामंत और शिवसेना के बीच झड़पें शुरू होने लगी। कहा जाता है कि दत्ता सामंत की प्रसिद्धि से घबरा कर ही इंदिरा गांधी ने बाल ठाकरे को आगे किया था। दत्ता सामंत को लोग प्यार से डॉक्टर कहते थे। रिबेरो और दत्ता का कई बार आमना सामना हुआ। दोनों एक दूसरे का सम्मान करते थे, लेकिन कानून व्यवस्था बनाए रखना रिबेरो का फर्ज था। कपड़ा मिलों की राजनीति पूरे देश को प्रभावित कर रही थी और मजदूर नेता के रूप में सामंत कोई समझौता करने को तैयार नहीं थे। एक बार की बात है, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री ने दत्ता सामंत को मिलने का समय दिया। मुख्यमंत्री पर आंदोलन का दबाव था। उन्होंने समय तो दे दिया, लेकिन वे सामंत से मिलने से घबरा रहे थे। उन्होंने पुलिस कमिश्नर को यह सौंपा कि दत्ता उन तक ना पहुंचे। पुलिस कमिश्नर ने अपने एडिशनल यानी रिबेरो को आदेश दिया कि मुख्यमंत्री सामंत से मिलना नहीं चाहते, लेकिन ये संदेश भी नहीं देना चाहते, इसलिए कैसे भी सामंत को रोको। कमिश्नर रिबेरो को पसंद नहीं करते थे। उन्होंने सोचा कि रिबेरो सामंत को रोक नहीं पाएंगे, क्योंकि मिलने से रोकने का कोई वैधानिक आधार नहीं है और सामंत के साथ काफ़ी लोग भी होते हैं। फिर मुख्यमंत्री ने समय दिया हुआ है। ऐसे में रिबेरो मुख्यमंत्री की नाराजगी का शिकार बनते। रिबेरो ने पता किया कि सामंत की लोकेशन का कोई पता नहीं चला। उन्होंने तुरंत निर्णय लेते हुए सामंत के क्षेत्र से पुलिस को हटा दिया, जिससे यह संदेश गया कि डॉक्टर मुख्यमंत्री से मिलने वाले हैं, इसलिए सब ठीक है। डॉक्टर भी इस भुलावे में आ गए कि एक गाड़ी से अपने दो तीन साथियों को लेकर मुख्यमंत्री आवास की ओर चल दिए। चूँकि रिबेरो को उनकी लोकेशन का पता नहीं था, इसलिए उन्होंने मुख्यमंत्री आवास के आसपास पुलिस लगा दी। मुख्यमंत्री बंगले के अंदर और बाहर हमेशा पुलिस रहती ही थी, तो किसी तरह के शक का सवाल ही नहीं उठा। डॉक्टर की गाड़ी मुख्यमंत्री की आवास के पास पहुंची और वहां रिबेरो को देख डॉक्टर को चौंके, लेकिन तब तक देर हो चुकी थी। मिलने के समय से ठीक पाँच मिनट पहले रिबेरो ने सामंत को उठा लिया।
हालांकि बाद में उन्हें इस राजनीति के बारे में भी बता दिया। सामंत और रिबेरो का संबंध दोस्ताना ज़्यादा था। रिबेरो के कहने पर ही सामंत ने इंदिरा गांधी की गाड़ी को जाने दिया था। सामंत और उनके हजारों मजदूर साथियों ने इंदिरा जी को घेर लिया था। बाद में मुख्यमंत्री ने रिबेरो की तारीफ करते हुए कहा कि उन्होंने नाक कटने से बचा ली। दत्ता सामंत अपनी हत्या तक रिबेरो के संपर्क में रहे। एक आईपीएस अधिकारी के रूप में जूलियो फ्रांसिस रिबेरो ने जो किया वह आने वाले दौर के लिए एक मानक बन गया। किसी पुलिस वाले के लिए गोली चलाना सबसे आसान रास्ता होता है, लेकिन जिस रास्ते पर चलकर भरोसा पैदा किया जा सकता है, रिबेरो ने उसे चुना। उन्होंने कभी किसी अपराधी पर गोली नहीं चलाई, फिर भी उनकी आत्मकथा का नाम है बुलेट फॉर बुलेट। इसके बारे में रिबेरो कहते हैं कि पंजाब के संबंध में यह बात प्रेस में छपी कि मैंने कहा है, गोली के बदले गोली। उसके बाद ये लाइन मुझ पर चस्पा कर गई। मैं सफाई देता रहा कि मैंने नहीं कहा है, लेकिन किसी ने ना सुनी। इसलिए अरुण नेहरू ने इस किताब का नामकरण ही बुलेट फॉर बुलेट कर दिया। रिबेरो पुलिस अकादमी के छठे बैच के अधिकारी थे। ये वही बैच था जिसका रुतबा देश भर में कायम था, क्योंकि इसकी तकरीबन हर अधिकारी देश के विभिन्न हिस्सों में शीर्ष पदों पर पहुंचा। लेकिन इस बैच में भी सबसे ज़्यादा सम्मान सबसे ज़्यादा लंबे आदमी का था, जूलियो फ्रांसिस रिबेरो का। तो इसी के साथ ये थर्ड चैप्टर समाप्त होता है। तो ये audiobook आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए, और अगर आपको ये audiobook पसंद आई हो तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और इसके आने वाले पार्ट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। अब मिलेंगे किसी और वीडियो में इस बुक के अगले चैप्टर के साथ। तो तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और यूं ही पढ़ते रहिए। Tata, bye bye.